सो, इस वाली वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ एक शॉर्ट ट्रिक जिसके थ्रू आप Flipkart में इंस्टेंटली पाँच से दस ऑर्डर अपने बढ़ा सकते हैं। सो, उसके लिए हम चले जाएंगे Flipkart के सेलर पोर्टल पे। तो यहाँ पर मैं सेलर पोर्टल पर आ गया हूँ और इस सेलर पोर्टल पर आप जाएंगे, यहाँ पर प्राइसिंग वाला आप देख रहे होंगे, यहाँ पर रिकमेंडेशंस दे रखी हैं। रिकमेंडेशन में आपने जाना है ये प्राइस वाले ऑप्शन पे। तो प्राइस पे मैं क्लिक करता हूँ। जब आप प्राइस पे क्लिक करते हैं और यहाँ पर नीचे देखेंगे आप जो भी लिस्टिंग में आपकी प्राइसिंग रिकमेंडेशन आ रखी है वो यहाँ पर अपडेटेड हो रखी है। सो अगर मैं इसको यहाँ पर आप प्राइसिंग स्ट्रेटजी पे जाएंगे, ये वाला ऑप्शन देखेंगे तो यहाँ पे आप देखिए कई प्रोडक्ट ऐसे हैं जो या तो बायर ने अपने कार्ट में डाल रखे हैं आपके और या तो विश लिस्ट में डाल रखे हैं। सो इसमें आप अपना प्रोडक्ट का प्राइस जो है वो एक रुपया कम से कम कम कर सकते हैं, जिससे कि बायर को नोटिफिकेशन जाएगा और अगले ही दिन वो आपका प्रोडक्ट ले लेगा। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आप देखिए लिस्टिंग प्राइस है, लिस्टिंग प्राइस ये 399 है। इसको आप 399 की बजाय 398 करके यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। जैसे आप इसको अप्लाई करेंगे बायर को नोटिफिकेशन जाएगा और वो आपका प्रोडक्ट परचेज कर लेगा। तो इस तरीके से जितने भी इस टाइप की प्राइसिंग स्ट्रेटेजी है इनको आप अपडेट करके अपने ऑर्डर्स ग्रो कर सकते हैं। इस पे मैंने डिटेल वीडियो यूट्यूब पर बना रखी है, उसके लिए Rishi Ecommerce चैनल को आप जाके चेक कर सकते हैं।